हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो Baba Farid University of Health Science Faridkot है उसके द्वारा जो पाँच सौ अट्ठानवे स्टाफ नर्सों की वैकेंसीज निकाली गई हैं उसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं कि आप उसको कैसे न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और उसका जो लॉगिन है वो आप कैसे कर सकते हो। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि आने वाली सभी गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब्स के बारे में आपको सबसे पहले पता चल सके। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी जो Official Notification है उसमें आपको क्या-क्या जॉब क्राइटेरियाज दिए गए हैं। तो दोस्तों, हम सबसे पहले इसकी Official Notification पर आते हैं जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये Baba Faridkot University of Health Science Faridkot के द्वारा लेटर लिखी गई है जो कि सेहत ते परिवार भलाई विभाग पंजाब के लिए लिखी गई है, जिसमें कि आपको स्टाफ नर्स की जो पोस्टें हैं पाँच सौ अठानवे उसको भरने के लिए ये लेटर दी गई है। तो दोस्तों, इसमें आपको बताया गया है कि जो इसकी स्टाफ नर्स की जो खाली पोस्टें हैं पाँच सौ अठानवे उसके लिए ये लेटर है कि इसको जल्द से जल्द भरा जाए और इसका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है उसको जल्दी से जल्दी कंप्लीट किया जाए। तो दोस्तों, अब इसके बाद हम बात करेंगे इसकी जो जॉब जॉब्स हैं, जो नंबर ऑफ़ इसकी वैकेंसीज़ हैं उसके बारे में। तो दोस्तों, इसमें जो टोटल वैकेंसीज़ हैं वो पाँच सौ अठानवे हैं, जिसमें कि जनरल के लिए दो सौ चौंतीस पोस्टें हैं, S C M and B के लिए साठ हैं, S C R and O के लिए साठ हैं और बी सी के लिए भी साठ वैकेंसीज़ हैं। तो जो ई एस एम जनरल है उनके लिए बयालीस वैकेंसीज़ हैं, जो ई डब्ल्यू एस है उनके लिए फिफ्टी नाइन वैकेंसीज़ हैं, ई एस एम के लिए बारह वैकेंसीज़ है, E S M S C R O के लिए बारह वैकेंसीज़ हैं, ई एस एम बी सी के लिए बारह हैं, स्पोर्ट्समैन जनरल के लिए ग्यारह सीटें हैं, स्पोर्ट्समैन एस सी और एम एंड बी के लिए तीन वैकेंसीज़ हैं और जो स्पोर्ट्स एस सी और आर ओ हैं उनके लिए तीन वैकेंसीज़ हैं, जो हैंडीकैप्ड हैं उनके लिए चौबीस वैकेंसीज़ हैं, फ्रीडम फाइटर के लिए छः वैकेंसीज़ दी गई हैं, जो कि ये टोटल पाँच सौ अठानवे वैकेंसीज़ दी गई हैं। तो दोस्तों, अब इसकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें आपको सीनियर सेकेंडरी पास चाहिए जो कि आपका रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूशन से होना चाहिए। तो दोस्तों, इसके बाद आपके पास एक जीएनएम का डिप्लोमा होना चाहिए जो कि आपका रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूशन से होना चाहिए। और दोस्तों, इसके बाद जो आपका ये डिप्लोमा है ये रजिस्टर्ड होना चाहिए पंजाब नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिल से, जो कि आपका रजिस्ट्रेशन एक्ट उन्नीस सौ बत्तीस के तहत होगा। तो दोस्तों, इसके आगे इसमें आपको इम्पोर्टेंट नोटिस दिया गया है, वो आप इसको डाउनलोड कर कर पढ़ सकते हैं। इसके बाद इसमें आपको एज बताई गई है कि आपको कौन सी कैटेगरी में कितनी एज चाहिए, तो आप इसको डाउनलोड कर कर इसको अच्छी तरह पढ़ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों, इसमें आपको नेशनैलिटी बताई गई है जो कि सिटीजन ऑफ इंडिया का होना चाहिए, citizen of Nepal, subject of Bhutan जो कि आपका एक जनवरी उन्नीस सौ बासठ से के बाद परमानेंटली इंडिया में सेटल्ड हो, वो भी इसे भर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद इसमें आपको कंडीशंस रिगार्डिंग दी गई है, जो कि फिक्स्ड मंथली सैलरी की है, वो इसमें आपको कंडीशंस बताई गई हैं। तो दोस्तों इसके आगे आपको इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, वो आप इसे डाउनलोड कर कर या वीडियो को पॉज कर कर पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद इसमें आपको जो रिजर्वेशन कैटेगरीज हैं उसके बारे में भी आपको इसमें पूरा बताया गया है। और दोस्तों इसमें आपको इसके आगे बताया गया है कि जो फ्रीडम फाइटर के सन डॉटर या ग्रैंड सन डॉटर हैं उनके लिए क्या क्या इसमें क्राइटेरियाज दिए गए हैं। इसके बाद इसमें जो एक्स सर्विसमैन है उसके क्राइटेरियाज दिए गए हैं, वो आप इसे डाउनलोड कर कर अच्छी तरह पढ़ सकते हैं। तो इसके आगे इसमें जो स्पोर्ट्स पर्सन है उसके लिए भी इसमें अलग से क्राइटेरियाज दिए गए हैं, जो कि आप इसे डाउनलोड कर कर पढ़ सकते हैं या वीडियो को पॉज कर कर भी पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद अब हम आपको बताते हैं कि आप इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो कैसे करोगे और जो इसका लॉगिन है वो कैसे करोगे, जो कि इसमें पाँच सौ अट्ठानवे स्टाफ नर्सों की वैकेंसीज हैं उसके बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं हम जिन जिन बच्चों का पहले से लॉगिन रजिस्ट्रेशन हो रखा है वो लॉगिन कैसे करेंगे। तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्ट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अब चलते हैं कि आपने न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो जैसे ही आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करोगे तो सबसे पहले आपने नाम, father name, date of birth और जेंडर लिखना है। इसके बाद आपको अपना आधार नंबर डालना होगा। इसके बाद आपने मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद आपका जो कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस है वो टाइप करना है। इसके बाद आपकी स्टेट आ जाएगी कि आपकी स्टेट कौन सी है, वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लोगे। इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा। अगर आप पंजाब से हैं तो इसमें पंजाब के सारे डिस्ट्रिक्ट दिए गए हैं। तो दोस्तों इसके बाद आपने इसमें ईमेल डालनी है। तो दोस्तों इसके बाद आपका जो सिलेक्ट पोस्ट है उसमें Staff Nurse आ जाएगा। जो सिलेक्ट स्पेशलिटी है वो भी आपकी Staff Nurse ही रहेगी। कैटेगरी आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं जो भी आपकी कैटेगरीज है। तो दोस्तों इसके बाद इसमें एडवर्टाइजमेंट नंबर ऑटोमेटिकली ही दिया गया है और इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो कुछ नहीं है। तो दोस्तों इसके बाद आपने बेसिक क्वालिफिकेशन भरनी है। यहाँ पर जो आपकी प्लस टू की क्वालिफिकेशन है इस वो भरने के बाद आपको यहाँ पर अपना कॉलेज नेम या स्कूल नेम लिखना है। टोटल मार्क्स कितने हैं, कितने आपके मार्क्स आए हैं वो आपको यहाँ पर लिखना है। तो दोस्तों इसके बाद आपने पासिंग ईयर लिखना है। जो आपका प्लस टू का पासिंग ईयर है वो आपने यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो आपकी हायर एजुकेशन है G N M, B S C nursing या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आपने यहाँ पर अपना कॉलेज नेम लिखना है, टोटल मार्क्स लिखने हैं और ऑब्टेंड कितने मार्क्स हैं वो आप लिख सकते हो।
उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पर अपना ईयर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो आपकी रजिस्ट्रेशन है कंसर्न काउंसिल में वो आपने यहाँ पर लिख देनी है। इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वन आ जाएगा, उसके नीचे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर टू आ जाएगा। तो दोस्तों जो इसका अगला कॉलम है वो है बेसिक अंडरटेकिंग का। तो दोस्तों इसमें आपने सबसे पहले आपकी नेशनैलिटी आ जाएगी जो कि इंडियन होगी, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लोगे। इसके बाद जो आपका गवर्नमेंट सर्विस है तो आप यहाँ पर यस कर दोगे, अन्यथा इसको नो कर दोगे। तो दोस्तों इसके बाद है कि जो आपने टेंथ में पंजाबी पास की है तो आप यहाँ पर यस लिख दोगे। इसके बाद है कि आप अगर डिसक्वालीफाइड है पीपीएससी, यूपीएससी या स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन से तो आप यहाँ पर यस या नो ऑप्शन क्लिक कर सकते हो। इसके बाद आपको है कि जो requisite qualification as per advertisement है तो या आप यहाँ पर यस के ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे। इसके बाद आपने इसे प्रोसेस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है तो आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपके पास आ जाएगा। और इसके बाद आपने कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिखोगे और नीचे आपने पासवर्ड लिख देना है। इसके बाद आप यहाँ से लॉगिन पर क्लिक कर कर अपना फॉर्म फिल कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको इसमें भरने में कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर हमसे पूछ सकते हैं। हम आपको जो आप क्वेश्चन करोगे उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।